हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं dr ritu sharma और आज हम सॉल्व करने वाले हैं Uttarakhand lecturer exam series का अगला question. जो question है हमारे पास, if x is a real quantity then values of x upon x square minus five x plus nine are. ये जो question है आपका, ये kvs pgt exam जो 23 दिसंबर 2018 को हुआ था उसमें आया हुआ question है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो हमारी क्वांटिटी है जिसकी हमें रियल वैल्यू फाइंड आउट करनी है, इस क्वांटिटी को हम मान लेंगे y के इक्वल। ठीक है, तो इसको अब हम सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा कुछ इस तरह से। ये देखिए हमारे पास ये बन जाएगा एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन x की फॉर्म में। तो जो हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हुई x की फॉर्म में वो हमारे पास आई कुछ ये। अब हमें क्या करना है, इस क्वांटिटी की हमें देनी है रियल वैल्यूज़। तो रियल वैल्यूज़ हमारी कब होती है, जब हमारे पास होता है b square minus four a c is greater than equal to zero. जब b square minus four a c is greater than zero होता है तब हमारे पास रियल एंड अनइक्वल वैल्यूज़ आती हैं, और जब इक्वल टू जीरो होता है तब हमारे पास रियल एंड इक्वल वैल्यूज़ आती है। तो दोनों ही केस में हमारे पास रियल वैल्यू आती है। तो हम इसमें पुटअप कर देंगे तो ये हो जाएगा b square minus four a c is greater than equal to zero, यानी कि इसको हम सॉल्व कर लेंगे a square plus b square plus two a b is greater than equal to zero. तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का इलेवन वाई स्क्वायर प्लस का टेन वाई प्लस का one is greater than equal to zero, यानी कि eleven y square minus ten y minus one is less than equal to zero. ये बन जाएगा हमारे पास फिर से एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो है हमारे पास वो ये आ जाएगी कुछ इस तरह से, इलेवन वाई हम कॉमन ले लेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास y minus one multiply by eleven y plus one is less than equal to zero. अगर हम इसका ग्राफ देखें तो ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा हमारे पास। यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा माइनस वन बाई इलेवन, यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा वन, इससे आगे पॉजिटिव। अब क्योंकि वन वाई माइनस वन की पावर क्या है, सिंगल वन ही है, तो इससे पीछे नेगेटिव, यहाँ पे भी सिंगल वन ही है तो इससे पीछे पॉजिटिव। ये ग्राफ बनाने का तरीका ये होता है कि सबसे पहले हम रूट्स निकाल लेते हैं, यानी कि पॉइंट्स निकाल लेते हैं। वाई माइनस वन को जीरो रखते हैं तो y is equal to one आया, और फिर eleven y plus one is equal to zero रखते हैं तो y is equal to minus one by eleven आया। तो फिर हम इसको नंबर लाइन के <clears throat> number line में हम रूट्स रख लेते हैं, पहले माइनस वन बाई इलेवन आएगा और फिर वन आएगा। फिर उसके बाद हम चेक करते हैं इनकी पावर्स। अगर पावर हमारे पास ऑड नंबर्स में होती है तो आगे जाने पर साइन, आगे जाने पर तो साइन हमेशा प्लस ही होता है। अगर पावर ऑड होती है तो साइन यहाँ पर चेंज होता है, अगर यहाँ पर पावर इवन होती है तो साइन हमारा चेंज नहीं होता। तो हमारे पास जो हमें रियल वैल्यूज़ का सेट मिलेगा वो सेट हमारा कुछ इस तरह से होगा, माइनस वन बाई इलेवन से लेकर के वन तक, ये हमारा रियल वैल्यूज़ का सेट होगा। यानी कि हमारा जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसमें ट्रू हो जाएगा। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and thanks for watching this video.